Hello viewers, welcome to my kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं lal mirch ka achar. तो ये हाफ़ के जी लाल मिर्च ले लिए मैंने। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि इसके जो ये डंठल है, इनको मैं हाफ़ कट करूँगी और उसके बाद इसमें जो है ऐसे कट लगाएँगे और फिर इसमें मसाला भरेंगे। तो ये इसको मैंने अच्छे से इनको धो लिया है, धोकर कपड़े से सुखा लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए व्यूवर्स, इसमें ऐसे मैंने कट लगा लिए हैं और अब चलिए मसाला तैयार करते हैं। ये देखिए मसाले को थोड़ा रोस्ट करेंगे। ये मैंने सौंफ, मेथी दाना और जीरा लिया है। इसको दो तीन मिनट के लिए ड्राई रोस्ट करेंगे और इसको दरदरा सा हम कूट लेंगे। बस एक दो मिनट के लिए करना है इसको। ये देखिए एक दो मिनट हो गए हैं इसको। अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको थोड़ा ठंडा करके और इसको मोटा मोटा दरदरा सा इसको पीस लेंगे। देखिए मसाला थोड़ा दरदरा सा पीस लिया था और साथ ही इसमें मैंने ये पीली सरसों मिक्स करी है और थोड़ी सी इसमें अजवाइन डाल देंगे। इन सबको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब इसमें नमक डाल देते हैं, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी लाल मिर्च। आप चाहो तो लाल मिर्च स्किप कर सकते हो, इसके बदले आप काली मिर्च भी डाल सकते हैं। साइड मैंने ये ऑयल गरम कर लिया है, अच्छे से गरम कर लिया इसको। अब तीन चार चम्मच जो है हम ये मसाले में मिक्स करेंगे ऑयल, इसमें मिक्स कर लेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें दो तीन चम्मच जो है वाइट विनेगर मिक्स कर रहे हैं। आप चाहे तो नींबू का रस भी डाल सकते हैं।
इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इस मसाले को हमने जो है ये मिर्च के अंदर भरना है इसको मसाले को। ये देखिए, इसको अच्छे से हमने ये मिर्च के अंदर जो है हमने ये मसाले को फिलअप करना है। ये देखिए व्यूवर्स, सारा मसाला मैंने इसमें मिर्चों में भर दिया है। तो अब हम इसको कांच के जार में डालेंगे। आप कोशिश कीजिए कि कांच का ही जार लें, वैसे तो प्लास्टिक के जार में भी बना सकते हैं, लेकिन कांच का जार ज़रा सही रहता है। तो इसको अच्छे से धो के साफ़ कर लिया मैंने गर्म पानी से। तो अब ये जो मिर्चें हैं इनको हम ये ऑयल में डिप करेंगे। ऑयल में डिप करके और ऐसे मर्तबान में डालते जाएंगे। सारी मिर्चें हम इसमें ऐसे भर देंगे। ये देखिए व्यूवर्स, सारी मिर्ची मैंने इसमें जार में भर दी है और जो मसाला थोड़ा सा बचा था वो भी इसमें डाल दिया है। और अब जो ये ऑयल बचा हुआ है ये भी हम इसमें डाल देते हैं। ये लीजिए। अब इस अचार को हम तीन दिन तक धूप में रखेंगे और थोड़ी थोड़ी देर के लिए धूप में रख देंगे। तो तीन दिन बाद जो है ये अचार खाने लायक हो जाएगा। तो एक बार इसको बनाइए और पूरा साल खाइए। आप इसमें ऑयल पूरा जो है मिर्ची डूब जानी चाहिए पूरी, इतना ऑयल भर दीजिए। तो आप इसको एक साल तक ये इंजॉय कर सकते हैं। एक साल तक ये अचार आपका ख़राब नहीं होगा। अगर ऐसे भी रखेंगे तो तीन महीने तक तो बिना ऑयल के, कम ऑयल में भी तीन महीने तक चल जाता है। बट अगर आपने पूरा साल भर चलाना है तो ऑयल जो है इसमें पूरा भरा होना चाहिए, मिर्ची जो है डूबी होनी चाहिए ऑयल में। तो व्यूवर्स, आपको आज की मेरी रेसिपी कैसी लगी? अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you very much.